तो हेलो स्टूडेंट्स, तो ये सेकंड क्लास है, सेकंड रिवीजन क्लास है probability की। तो इसमें भी कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस देखते हैं हम लोग, और इसका पीडीएफ अगर डाउनलोड करना है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा टेलीग्राम का, वहाँ से डाउनलोड कर सकते हो उसका पीडीएफ। एंड probability का एक बेसिक टेस्ट भी होगा जो फ्राइडे होगा आठ eight P M to nine P M, उसका भी तुम्हें डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। तो स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। <clears throat> फर्स्ट क्वेश्चन इज दिस, अच्छा क्वेश्चन है और इसके लिए हमारे पास दो मिनट का टाइम है। सोचना है, समझना है और अटेम्प्ट करना है। <clears throat> There are only two women among twenty person, मतलब एटीन मेन होंगे एंड टू वुमेन होंगी, taking part in a pleasure trip. The twenty persons are divided into two groups. I think division and distribution पढ़ा होगा तुम लोगों ने। Each group consist of ten person, मतलब इक्वली टेन टेन के ग्रुप्स बनाने हैं। The probability that the two women will be the in same group. तो पहले सैंपल स्पेस बनाओ ट्वेंटी के दो दो के ग्रुप डिवीजन से, और फिर एक पर्टिकुलर ग्रुप में या एक ही ग्रुप में, पर्टिकुलर नहीं, एक ही ग्रुप में दो वुमेन होनी चाहिए, मतलब दोनों वुमेन अलग-अलग ग्रुप में ना हो। तो सबसे पहले ट्वेंटी में से टेन टेन के दो ग्रुप बना लो डिवीजन के फॉर्मूले से, सैंपल स्पेस आ जाएगा। फिर उसके बाद फेवरेबल केस निकालना है। टाइम ओवर होने वाला है। आई होप कुछ लोगों का आंसर शायद आया हो।
So time is up. तो अब स्टार्ट करते हैं। <clears throat> तो सबसे पहले सैंपल स्पेस तो हम निकाल सकते हैं ना। ट्वेंटी पर्सन्स हैं और टेन टेन के दो ग्रुप्स बनाने हैं। तो डिवीजन एंड Distribution सबने पढ़ा होगा। Total number of objects, different objects twenty factorial, ten ten के अगर दो ग्रुप्स बनाने तो टेन फैक्टोरियल, टेन फैक्टोरियल। और आई होप ये बात पता है कि अगर दोनों ग्रुप में सेम नंबर ऑफ ऑब्जेक्ट्स हैं, सेम नंबर ऑफ पर्सन है, तो दोनों ग्रुप आइडेंटिकल हो जाते हैं। तो हमें टू फैक्टोरियल से डिवाइड करना होता है। क्या करना होता है? टू फैक्टोरियल से डिवाइड करना होता है, क्योंकि ये डिवीजन है, ग्रुप बनाना है, ठीक है। अब क्या बोला जा रहा है, इसमें से एटीन मेन है एंड टू वुमेन है, और ये दो वुमेन सेम ग्रुप में हो। तो देखो कैसे करते हैं। <clears throat> एटीन मेन से तुम दो ग्रुप बना लो, एक टेन मेन का और एक एट मेन का, और ऑब्वियसली टेन टेन के ही दो ग्रुप बनने, जिसमें एट मेन का ग्रुप बनेगा उसमें ये दो वुमेन चली जाएँगी एक तरह से। और ग्रुप बनाने में सिर्फ सिलेक्शन होता है, अरेंजमेंट नहीं होता है, ठीक है। तो अब क्या करना है हमें फेवरेबल केस में, एटीन मेन से दो ग्रुप बना ले, एक में टेन पर्सन्स और एक में एट पर्सन्स, और दोनों में डिफरेंट नंबर ऑफ पर्सन्स हैं, तो दोनों ग्रुप डिफरेंट हैं। <clears throat> और ये दो वुमेन, दो ग्रुप बन गए, ऑलरेडी बन चुके हैं दो ग्रुप, ठीक है, इस तरह से। और जिसमें एट मैन है उसमें ये दो वुमेन चली जाएँगी, एक ही तरीका। So this is the favourable case. अब इसको डिवाइड कर दो, probability निकालो, फटाफट कैलकुलेट करो सभी लोग। एटीन factorial divide by ten factorial, eight factorial, sample space है twenty factorial, ten factorial, ten factorial, two factorial. Answer must है, आंसर निकालो सभी लोग। हाँ भाई फटाफट कैंसिल करके आंसर निकालो।
Nine by thirty eight.
Nine by thirty eight, और किसी का आया आंसर?
Nine by nineteen.
Nine by nineteen is the answer. तो यार टाइम का बहुत प्रेशर रहेगा NIMCET में, तो कैलकुलेशन पे खास फोकस करो। तो आई होप अगर इस कैटेगरी का क्वेश्चन दोबारा से आता है तो मैथमेटिकली हम उसको फ्रेम कर सकते हैं किस तरह से फॉर्मूला बनाना है, ठीक है। <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन नंबर 2। ये सिंपल बेसिक क्वेश्चन है। A bag contains 5 white, 7 black and 4 red ball. Find chance that 3 balls are drawn at random are white. Quick. ये मेरे ख्याल से 30 सेकेंड से ज़्यादा नहीं लगना चाहिए। टोटल बॉल्स कितनी है? हम्म। <clears throat> तो फटाफट आंसर निकालो। फाइनल आंसर क्या आ रहा है? फाइनल आंसर निकालना है। आई होप कर लिया होगा। Five C three upon, simple है, five C three upon sixteen C three. तीनों वाइट आए, वाइट हैं 3। और what is the value of N C three? N, N minus one, N minus two divide by three factorial. क्या आ रहा है आंसर? क्या आ रहा है आंसर? किसी का आया आंसर? हम्म, कॉन्फिडेंटली बताओ।
One upon sixteen.
One by
One by fifty.
one by fifty six. क्या किसी का वन बाई फिफ्टी सिक्स आ रहा है?
Yes sir.
ठीक है, तो आई होप ये क्वेश्चन तो कर ही सकते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन इज दिस। इसके लिए भी एक मिनट काफी है। ध्यान से लैंग्वेज पढ़नी है। दो एक्सपेरिमेंट एक साथ हो रहे हैं, कॉइन भी टॉस कर रहे हैं, डाई भी थ्रो कर रहे हैं। Find probability that outcome will be head और अ नंबर ग्रेटर देन 4। तो एक कॉइन और एक डाई थ्रो करेंगे तो ये इंडिपेंडेंट है, किसी में कुछ भी आ सकता है। और probability में यही होता है, पूरी वैरायटी एक बार अगर देख लेते हो तो कंफर्टेबल हो जाते हो एग्जाम में। तो क्या किसी का आया आंसर?
So time is up. So एक कॉइन टॉस कर रहे हैं और डाई थ्रो कर रहे हैं, ठीक है। Find the probability that outcome will be head और number greater than 4। Probability that head और, और मतलब यूनियन नंबर ग्रेटर देन 4। तो यहाँ पे ए यूनियन बी वाला फॉर्मूला लगा दें, हेड आएगा या फिर नंबर ग्रेटर देन 4 आएगा, और क्या सब्ट्रैक्ट कर देते हैं, head intersection the number greater than 4। और डाई और कॉइन टॉस करें तो इंडिपेंडेंट इवेंट्स होंगी। हेड आने की probability सभी को पता है 1/2, and what is the probability that number is greater than 4, 5 6 आ सकता है 1/3। तो हेड आने की probability 1/2, this is 1/3। और ये इंडिपेंडेंट है, ध्यान रखना, हेड आए या फिर डाई में नंबर ग्रेटर देन 4 आए, these are two independent cases. Answer निकालो फाइनली 2/3। तो I hope अगर ये टाइप नेक्स्ट टाइम पे आया तो क्या कर पाएँगे अब हम लोग। तो ये फॉर्मूला बहुत इंपॉर्टेंट होता है, जब भी ये और वगैरह पढ़ो तो ये फॉर्मूला ए यूनियन बी वाला जरूर लगा करके आओ, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, फोर्थ। हम्म, इसके लिए टाइम क्या, मतलब एक बार समझने के लिए टाइम दे रहे हैं बस 1 मिनट, क्योंकि कई सारे पार्ट हैं। सिर्फ समझो इसको क्या लिखा गया है। A card is drawn at random from a well shuffled pa-, deck of card. The probability that it is a king or red. Union intersection वाला ही टाइप है पूरा। क्लब और डायमंड, किंग और क्वीन, किंग और एन एस, स्पेड और a club, neither a heart nor a king. तो इस कैटेगरी में भी कई बार क्वेश्चंस पूछे जा चुके हैं डिफरेंट एग्जाम्स में, कॉन्फिडेंटली सॉल्व करना होगा। तो 52 कार्ड्स होते हैं, रेड कितने होते हैं 26, ब्लैक कितने होते हैं 26, और हर एक suit club, diamond, heart, spade 13 13 card होते हैं। तो और वगैरह लगाए तो यूनियन ए यूनियन बी वगैरह जरूर ध्यान रखना, फॉर्मूला जरूर यूज करो। तो स्टार्ट करते हैं इस क्वेश्चन को वन बाय वन।
<clears throat> अच्छा, एक कार्ड निकाला गया है, पहला क्या है? किंग और अ रेड कार्ड, तो probability that king आए, probability that red आए, माइनस probability रेड किंग आए। रेड कार्ड कितने होते हैं? 26। कौन कौन से सूट्स में होते हैं? हार्ट्स में और डायमंड में। ब्लैक कार्ड कितने होते हैं? 26। कौन कौन सूट्स में होते हैं? क्लब में और स्पेड में। किंग कितने होते हैं? 4। एक ही कार्ड निकालना है तो four by fifty two. Red कितने होते हैं? 26 by fifty two. Red king, red king कितने होंगे? Two, two by fifty two. Finally answer निकालो क्या आ रहा है, twenty eight by fifty two, cancel करो जरा, सेवन बाई थर्टीन, सिंपल। ठीक है, क्वेश्चन सिंपल है लेकिन कॉन्फिडेंटली करना है। अब क्या है, क्लब और डायमंड। अच्छा, क्लब और डायमंड में कुछ कॉमन नहीं होगा, क्यों? रेड और किंग में तो कॉमन था, तो इंटरसेक्शन में कुछ नहीं आएगा, क्लब आए या फिर डायमंड आए। और थोड़ा सा कॉमन सेंस यूज करो, इक्वली तो डिवाइडेड है, क्लब डायमंड आएगा या स्पेड हार्ट आएगा, तो अगर कॉमन सेंस यूज करो तो one by two is the answer, आधा ही आधा तो है। या मैथमेटिकली यूज करो, क्लब के कितने कार्ड? 13, डायमंड के 13, one by four plus one by four, one by two. ठीक, क्लियर है। अब क्या है, किंग और क्वीन। अच्छा, किंग और क्वीन में कुछ कॉमन होगा क्या? नहीं। किंग और क्वीन, तो कैसे करें? किंग और मतलब यूनियन क्वीन, कॉमन कुछ नहीं है तो किंग की probability, एक किंग आने की probability और एक क्वीन आने की probability. किंग कितने होते हैं? 4, four by fifty two. Queen four by fifty two, one by thirteen, one by thirteen, two by thirteen. I hope ये भी आंसर सबका आ रहा होगा। ठीक है, नेक्स्ट क्या है? किंग और एन एस, सेम क्वेश्चन हो गया, किंग और एन एस, <clears throat> तो king four by fifty two, ace भी फोर बाई फिफ्टी टू, क्या एग्री हो? <clears throat> स्पेड और क्लब, स्पेड और club is same as club और डायमंड, सेम तरीका होगा। ठीक है, <clears throat> इसको समझते हैं, neither a heart nor a king, इसको नोट करो जरा, neither a heart heart nor a king. जैसा कि हमने बताया था आइदर और में यूनियन आता है, लेकिन नाइदर नॉर में इंटरसेक्शन आएगा। ना तो हार्ट आए इंटरसेक्शन, ना ही किंग आए, ना तो हार्ट आए ना ही किंग आए। और डेमॉर्गन्स लॉ से क्या इसको हम ये लिख सकते हैं, और क्या ना तो हार्ट आए ना ही किंग आए, इसको हम ये लिख सकते हैं। अब यहां पे फॉर्मूला लगा दो, जरा बताओ, हार्ट आने की probability thirteen by fifty two, bracket जरूरी है अगर बाहर माइनस साइन है। किंग आने की probability and king of heart एक ही होता है किंग ऑफ हार्ट। आंसर निकालो फाइनल, क्या आ रहा है फाइनल आंसर निकालो इसका,
Nine
nine by thirteen. Answer ही सब कुछ है यार, पूरा कैलकुलेशन करके अगर आंसर गलत आ रहा है तो कोई फायदा नहीं। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग कैलकुलेशन है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन ये है, अच्छा क्वेश्चन है ये, और इसके लिए भी हम दो मिनट का टाइम दे रहे हैं। A five digit number found by using the digit zero one two three four five. अच्छा, डिजिट नंबर्स वाले में जीरो एक बड़ी प्रॉब्लम होती, जीरो फर्स्ट प्लेस पे आ नहीं सकता, इस बात में अलर्ट रहना है। Without repetition the probability that the number is divisible by six. तो पहले बताओ सिक्स से नंबर डिविजिबल कब होता है? When it is divisible by two and three, मतलब नंबर इवन भी होना चाहिए, और थ्री से डिविजिबल कब होगा? जब सम ऑफ ऑल डिजिट थ्री से डिविजिबल हो। तो एक बार ट्राई करो उसको, सिक्स डिजिट हैं, कौन सी पांच लें जिससे टोटल सम थ्री से डिविजिबल आए, और लास्ट प्लेस इवन होना चाहिए, तभी वो ओवरऑल सिक्स से डिविजिबल आएगा। ट्राई करो, पहले तो सैंपल स्पेस निकाल लो, जीरो इंक्लूडेड है तो थोड़ा अलर्ट रहना पड़ेगा।
I hope sample space आपका आ रहा होगा। फिर फेवरेबल केस में कौन से डिजिट्स इन्वॉल्व करने हैं जिससे सम थ्री से डिविजिबल आए, और लास्ट प्लेस इवन ही होना चाहिए, तब ओवरऑल वो सिक्स से डिविजिबल होगा। ट्राई करो seriously. So time is up. तो हमेशा की तरह पहले हम सैंपल स्पेस निकाल लें। फाइव डिजिट नंबर है, डिजिट्स कितनी दे रखी हैं, and most important thing without repetition, clearly बोला गया है तो कोई कंफ्यूजन ही नहीं है। अच्छा, पहले प्लेस पे क्या नहीं आ सकता, तो फाइव चॉइस बचेंगी। दूसरे प्लेस पे जीरो आ सकता है, लेकिन जो नंबर यहां आया है वो नहीं आ सकता, तो फिर से five choice, then four, then three, then two, five places हो गए। Repetition is not allowed, repetition is not allowed, clearly दे रखा है। तो फाइव इंटू फाइव फैक्टोरियल बताओ, this is the sample space, one नहीं है, ठीक है, है तो फाइव फैक्टोरियल ही ना, दिस इज। अब ध्यान से देखना, अब हम फेवरेबल केस की बात कर रहे हैं और फेवरेबल केस में आई होप समझ गए होंगे। पहले तो डिजिट्स का सिलेक्शन करना है हमें कि कौन सी डिजिट ले ले जिससे सम थ्री से डिविजिबल आए। तो मेरे ख्याल से वन टू थ्री फोर फाइव ले लो, सम कितना आ रहा है, फिफ्टीन सम आ रहा है जो कि थ्री से डिविजिबल है, तो ठीक है। जीरो नहीं है, जीरो रहता है तो टेंशन होती है, जीरो नहीं है। अब थ्री से डिविजिबल नहीं बनाना है, सिक्स से डिविजिबल बनाना है, तो इस वजह से हमें लास्ट प्लेस पे क्या करना होगा, इवन नंबर डालना होगा। तो लास्ट प्लेस पे टू चॉइसेस, बोलो रिपीटेशन अलाउड नहीं है, एक नंबर कंज्यूम हो चुका है, बचे कितने नंबर हैं, चार। चार नंबर यहां पे फोर फैक्टोरियल वे से अरेंज हो जाएंगे, कोई जीरो नहीं है, तो पहला ये। अब हम क्या करने वाले हैं, अब हम जीरो को लेने वाले हैं और थ्री को हटाने वाले हैं। मतलब अब जो डिजिट्स लेने वाले हैं हम, ध्यान से देखो, ये सब अच्छे क्वेश्चन हैं, फ्रीक्वेंटली पूछे जाने वाले क्वेश्चंस हैं। इसका सम कितना आ रहा है, ट्वेल्व, ठीक है, बन जाएगा। अब मेन दिक्कत होती है जीरो की वजह से। इवन भी बनाना है तो ध्यान से सुनना कैसे सॉल्व कर रहे हैं हम। एक केस हम वो बनाने जा रहे हैं, लास्ट प्लेस इवन होना चाहिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट अप्रोच है। लास्ट में जीरो फिक्स कर दो, लास्ट में एक केस में जीरो फिक्स कर दो, चार ऑप्शंस हैं, जीरो मतलब इवन फिक्स्ड हो गया, टू से डिविजिबल हो गई, हो ही जाएगा, फोर फैक्टोरियल से इसको अरेंज कर दें, ठीक है। तो एक केस ये भी आ गया। अब लास्ट में जीरो फिक्स ना करके हम इवन रखना है तो हम टू और फोर रख रहे हैं लास्ट प्लेस में, क्या रख रहे हैं, क्योंकि यही कैलकुलेशन में प्रॉब्लम आती है। तो जीरो अगर ज्यादा परेशान करे तो एक बार फिक्स कर दो उसको, ठीक है। अब हम लास्ट प्लेस में या तो टू रखेंगे या फोर रखेंगे, ओके। तो यहां के लिए दो चॉइसेस, एक नंबर ऑलरेडी यहां आ जाएगा, रिपीटेशन not allowed, याद रखना। इस प्लेस पे जीरो नहीं रखना है, और जो नंबर बाई चांस यहां चार आता है तो जो नंबर यहां आया है वो नहीं रखना है। तो दो चॉइसेस कम हुई, ठीक है। एक नंबर चार आ चुका है, जीरो रखना नहीं है, कितने नंबर बचे, एक दो तीन। तो क्या यहां के लिए तीन चॉइस बनेंगी? दो डिजिट फिल हो चुकी हैं, अब जीरो की टेंशन नहीं रहेगी हमें, जीरो अब कहीं पे भी आए, तीन डिजिट बची हैं और तीन प्लेस पे अरेंज करना है, तो that is three factorial, so plus three into three factorial into two. क्या एग्री हो सब लोग? फटाफट एक बार आंसर निकाल डालो, ये जरा कैलकुलेट करो, forty eight, twenty four, thirty six, total add करो कितना आ रहा है, one zero eight, one zero eight divide by five into five factorial, one twenty. Answer निकालो फटाफट, क्विक आंसर निकालो, कैलकुलेशन एक बार चेक कर लेना। Nine by
Five zero.
nine by five zero, sorry nine by five zero into hundred कर दो, एटीन परसेंट आ जाएगा। हाँ भाई, नाइन बाई फिफ्टी परसेंटेज में निकालना है तो इंटू हंड्रेड कर देंगे, so this is eighteen percent. Okay, clear है बात? तो आइडिया समझ में आ रहा है। यहां पे मेन प्रॉब्लम जीरो करता है, तो जीरो को कैसे हैंडल करना है होप समझ गए होगे, ठीक है। सो नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं।
हाँ भाई, इसके लिए भी हमारे पास एक मिनट का टाइम है, स्टार्ट हो जाओ। In throwing three dice the probability that at least two of three numbers obtain are same, मतलब एटलीस्ट दो में जो नंबर आए वो सेम आए। और एटलीस्ट वाले में हमेशा कैसे सॉल्व करा जाता है? वन माइनस probability कि तीनों में डिफरेंट आए, वन माइनस probability की तीनों में डिफरेंट आए। हमेशा एटलीस्ट वाले में यही करना है, यही अप्रोच लगानी है। तो किसी का आंसर आया?
Yes sir. Four by
हम्म, तो टाइम इज अप। तो एटलीस्ट दो में सेम नंबर आए तो क्या अप्रोच लगेगी हमेशा? वन माइनस probability कि तीनों में हैव डिफरेंट नंबर। तो ये अप्रोच बिल्कुल फिक्स रखना। तो पहले डाइस में तो कुछ भी आ सकता है, पहली बार थ्रो करो तो कुछ भी आ जाएगा, सिक्स में से सिक्स चॉइसेस। दूसरी बार जब थ्रो करेंगे तो जो पहले डाइस में आ चुका है नंबर वो दूसरे डाइस में नहीं आना चाहिए, तो अब पाँच चॉइसेस हो गई, बोलो। और तीसरी बार जब थ्रो करोगे तो जो पहले दूसरे में आ चुका है वो तीसरे में नहीं आ सकता। आंसर निकालो फटाफट, क्या आंसर आ रहा है? फोर बाई नाइन, ठीक है। तो आई होप समझ गए, क्लियर है? हाँ भाई, सबको क्लियर है नए टाइप? अगर ऐसा कुछ आता है तो अब कर सकते हैं हम लोग। Now next question, question number seventh. इसको भी सिर्फ समझने के लिए हम टाइम दे रहे हैं, एक मिनट का टाइम। सिर्फ एक्सपेरिमेंट समझो, क्या एक्सपेरिमेंट है, पूरा कॉन्फ़िगरेशन बना के देखो। बाकी देखने में बड़ा लग रहा है, है कुछ खास नहीं। From a pack of 52 card, face card, face card कौन से होते हैं? किंग, क्वीन, जैक, मतलब टोटल 12 कार्ड्स होंगे जो कि फेस कार्ड होंगे। 10 कितने होते हैं? 4, मतलब स्पेड का 10, क्लब का 10, डायमंड का 10 और हार्ट का 10। तो मतलब 16 कार्ड, 12 प्लस 4, 16 कार्ड मिस हो गए, रिमूव कर दिए हैं, हटा दिए हैं, फेंक दिए।
Then a card is drawn at random from the remaining card. एक ही कार्ड निकाल रहे हैं, इस बात का ध्यान रखना। A is the event that card is an ace, I think काफी आसान है। B is the event, card is heart, कर सकते हो, ट्राई करो एक बार। सो टाइम इज अप। तो देखें तो सिचुएशन क्या है, 52 कार्ड थे, फेस कार्ड कितने होंगे, फेस कार्ड 12 होंगे, 4 किंग, 4 क्वीन एंड 4 जैक, और 10 वाले 4 कार्ड होंगे। तो 52 में से 16 कार्ड सब्ट्रैक्ट करो, कितना आया, 36 कार्ड। अब हमारे पास 36 कार्ड्स बचे। थोड़ा सा प्रॉपर बना के देख लेते हैं। ये बताओ जरा हार्ट के कितने कार्ड बचे? <clears throat> 3 कार्ड गायब हो गए फेस कार्ड, और एक 10 गायब हो गया, मतलब 4 कार्ड गा-, गायब हो गए, 9 बचे। क्लब के भी 9, डायमंड के भी 9 एंड स्पेड के भी 9। ओके, क्लियर है बात यहां तक? अब पहली इवेंट क्या है, that drawn card is of an ace. Ace तो पूरे हैं ना, 4 हैं, और टोटल कार्ड कितने हैं, 36। ठीक है, सेकेंड क्या है, the drawn card is heart. Heart के कितने कार्ड हैं, 9। क्या 1/4 आएगा, बोलो। थर्ड क्या है, स्पेड। स्पेड भी सेम ही हो जाएगा, स्पेड के भी 9 कार्ड है। ठीक है, तो अब ऑप्शन जरा चेक करो, क्या 9 into P A, P A what is P A, 1/9, क्या 4 into P H 1/4 के बराबर है, है, तो फर्स्ट ऑप्शन सही। अब हमें निकालना है एस ऑफ हार्ट। क्या निकालना है, ए मतलब ace, H of H means heart. Heart का एस, हार्ट पान का इक्का कितने होंगे, 1, और टोटल कार्ड कितने हैं, 1/36। तो अब इसको देखो, पीएस, पीएस कितना है,
One by four.
1/4। क्या 4 times P A intersection heart, A intersection heart मतलब 1/36 इसके बराबर नहीं आ रहा है, क्यों भाई? सो इट इज रॉन्ग। अब क्या A union S, A union S means, means ace of spade, ace और स्पेड, एस और स्पेड, यहाँ पे फॉर्मूला लगाएँगे, ace plus probability that it is a card of spade minus probability that it is a card of, ठीक है। एस कितने बचे हैं? चार। स्पेड कितने हैं? नाइन। एस ऑफ स्पेड, हुकुम का इक्का, एक ही होगा, जरा निकालो उसको,
Twelve by thirty six.
Twelve by thirty six, sure, and this is one by three, ठीक है। इसमें रखो जरा PH, what is PH? One by four, तो three into one by four, four into one by three equal नहीं आ रहा है, क्यों? अब इस पे आओ, आई थिंक आप कर सकते हो। एस ऑफ स्पेड, हुकुम का इक्का, एस ऑफ स्पेड कितने होंगे? एक। तो पीएच है हमारा one by four, twelve, A intersection S one by three, ये भी नहीं आ रहा है। It means first option match कर रहा है सिर्फ। तो आई होप टाइप समझ गए, मतलब थोड़ा सा अगर वेरिएशन करा जा रहा है तो घबराना नहीं है, कैलकुलेट किया जा सकता है। और अगर ओनली वन ऑप्शन करेक्ट है तब तो फिर सीधा सीधा अगर पहला ऑप्शन मैच कर रहा है तो आगे चेक करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आए। नेक्स्ट क्वेश्चन इज दिस। ये टाइप आई होप अटेम्प्ट करा होगा जो लोग भी सीरियसली प्रिपेयर कर रहे हैं। वन मिनट का टाइम है। The chance that thirteen card combination from a pack of fifty two card playing cards is dealt to a player in a game of bridge in which nine cards are of same suit. बहुत आराम से पढ़ना। सबसे पहले सैंपल स्पेस निकाल लो, कुछ निकल आता है तो थोड़ा कॉन्फिडेंस आ जाता है, चलो कुछ तो निकला, और आई थिंक ऑप्शन से ही बता रहा है। फिर उस, और यहाँ पे एक कंफ्यूजन होता है, सिर्फ एक ही प्लेयर को कार्ड दिए जा रहे हैं <clears throat> तो उसको चूज करने की जरूरत नहीं है, चार प्लेयर की कोई बात ही नहीं हो रही।
तो सिंपल बेसिक क्वेश्चन है ये, लेकिन आई थिंक उस पर्टिकुलर, उस एक ही प्लेयर की बात हो रही तो पर्टिकुलर हो या ना हो उससे क्या, एक ही पर्सन है, ठीक है। तो उसको 52 सी 13 से हमने 13 कार्ड दे दिए। अब क्या बोला क्या जा रहा है, किस बात की probability निकालनी है? उसको 9 कार्ड, 13 कार्ड है, 9 कार्ड सेम सूट के हो तो बाकी कितने बचे? 4। 13 कार्ड देने सेम सूट। अच्छा सूट कितने होते हैं? 4, क्लब, हार्ट, डायमंड, स्पेड। तो पहले तो सूट सेलेक्ट करो फोर सी वन से, उस पर्टिकुलर सूट के 9 कार्ड उसको दे दो। 9 कार्ड दे दिए 52 में से कितने बचे? 30, 39। 39 में से रेस्ट 39 में से कुछ भी दे सकते हो, 4 कार्ड देने आई थिंक। अच्छा यहाँ पे एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन, इस क्वेश्चन में एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन एक दिमाग में आ जाती है कि 4 लोग में कार्ड बट रहे हैं, तो 4 में नहीं बट रहे हैं, सिर्फ एक ही प्लेयर की बात हो रही है।
Forty three. Forty three बचेगा। Fifty two minus
अच्छा 13 सब्ट्रैक्ट करना होगा, सॉरी ये टोटल 13 सब्ट्रैक्ट करना होगा ना, क्योंकि उस सूट के सिर्फ 9 ही कार्ड चाहिए, उस सूट के सिर्फ, तो टोटल हमें 13 सब्ट्रैक्ट करना होगा, 9 सब्ट्रैक्ट नहीं करना होगा। क्लियर है बात यहाँ तक? क्योंकि उस सूट के 9 से ज़्यादा कार्ड फिर आ जाएँगे। तो आई होप ये क्वेश्चन भी क्लियर है। तो अगर ऐसा कुछ आता है तो कंफर्टेबली हम कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, नाइन्थ, ये आ चुका है nimcet में, 2 मिनट का टाइम देते हैं इसके लिए। थोड़ा कैलकुलेशन है, मतलब बेसिकली वो अलजेब्रा है, probability तो नहीं है। इस इनइक्वलिटी को हमें सॉल्व करना है। एक्स नेचुरल नंबर है, मतलब पॉजिटिव है, 1 से 100 के बीच में सेलेक्ट करना है, फर्स्ट 100 नेचुरल नंबर में से। इस इनइक्वलिटी को सॉल्व करो फटाफट, इसके इरेशनल रूट्स आएँगे, थोड़ा सा पेन लेना पड़ेगा, श्रीधराचार्य फॉर्मूला लगाना पड़ेगा रूट्स निकालने के लिए, और एग्जैक्ट अप्रॉक्सीमेट वैल्यू देखनी पड़ेगी उन रूट्स की, क्या अप्रॉक्सीमेट वैल्यू आ रही है। तो बेसिकली सॉल्विंग है, पेशेंस रख के सॉल्व करना है, रूट्स निकालने हैं।
श्रीधराचार्य फॉर्मूला लगाना पड़ेगा। आई थिंक फैक्टराइज नहीं हो पाएगा डायरेक्टली, तो कोशिश करो सभी लोग, एवरीवन। तो आई होप रूट्स तो निकाल लिए होंगे, बाकी इनइक्वलिटी सॉल्व करना आता होगा। सो टाइम इज अप। तो बेसिकली यहाँ पे करना ये वन टू हंड्रेड अगर नंबर है, कोई भी नेचुरल नंबर सेलेक्ट करते हो तो सैंपल स्पेस सभी को पता है हंड्रेड आएगा। यहाँ पे एलसीएम ले लो, इनइक्वलिटी सॉल्व करो, x, x square hundred greater than fifty और एक्स नेचुरल नंबर है, इट मीन्स एक्स पॉजिटिव है। तो इनइक्वलिटी में अगर कोई पॉजिटिव नंबर है तो क्या हम क्रॉस मल्टीप्लाई कर सकते हैं, फिफ्टी एक्स हो जाएगा, फिफ्टी एक्स इधर आ गया प्लस हंड्रेड ग्रेटर देन जीरो। तो ये फैक्टराइज तो नहीं होगा, तो यहाँ पे हमें क्या करना होगा, श्रीधराचार्य फॉर्म लगाना होगा, minus b plus minus b square twenty five hundred, five fifty का square minus four a c divide by twice a. तो I think this is twenty one hundred divide by two. So fifty plus minus root twenty one अलग कर लो, हंड्रेड का अंडर रूट टेन आ जाएगा, डिवाइड बाई टू, थोड़ा बहुत सिंप्लीफाई कर लो, twenty five plus minus five root twenty one.
Five
So there are two roots जिसकी अप्रॉक्सीमेट वैल्यू हमें निकालनी पड़ेगी। एक रूट है alpha, root twenty one I hope four point five something आएगा, जरा निकालो इसके अप्रॉक्सीमेट वैल्यू बस चाहिए हमें, एग्जैक्ट वैल्यू तो निकाल भी नहीं पाएंगे। फोर पॉइंट फाइव,
forty five
forty seven point,
five seven
ठीक है इतना चलेगा। अच्छा फोर्टी सेवन पॉइंट नाइन समथिंग आ जाता तो थोड़ा सा कंफ्यूजन होता, कहीं उससे बड़ा तो नहीं हो जाएगा। इसको जरा कैलकुलेट करो,
three point five seven Two point
ये गड़बड़ बात है, थ्री पॉइंट और टू पॉइंट गड़बड़ है। क्या आएगा ये? 2.5, यही मेन चीज है यार इसमें। तो इसका मतलब ये जो इनइक्वलिटी आ रही है इसके दो फैक्टर आ रहे हैं, x माइनस अप्रॉक्सीमेटली हम लिख रहे हैं 2.5 और x माइनस 47.5 ग्रेटर देन 0। तो इनइक्वलिटी सॉल्व करना सबको आता है, दोनों फैक्टर्स को जीरो कर लेते हैं, नंबर लाइन पे प्लॉट कर लेते हैं। This side is always positive, then negative, then positive. हमें चाहिए पॉजिटिव, तो x is less than 2.5 and x is greater than 47.5 something. ठीक है भाई, अब हमें नेचुरल नंबर चूज करने हैं। अब यहां से नेचुरल नंबर चूज कर लो, 2.5 से छोटा तो 1 एंड 2 मिलेगा, देन 47.5 से बड़ा 48, 49, 50, 51, 52 से लेके कहां तक, 100 तक। जरा ये काउंट करो, ये तो दो नंबर हैं, इसको काउंट करो, ये कितने आ रहे हैं। 50 से लेके 100 तक कितने नंबर होते हैं? 50 से लेके 100 तक 51 नंबर होते हैं। 50 से लेके 100 तक 51, ये दो 53 प्लस 2, टोटल 55 नंबर्स हो गए। सो 55 बाई 100। और बहुत सारे स्टूडेंट ये गलत करके आए थे बिकॉज ये न्यूमेरिकल कैलकुलेशन गड़बड़ करा था, 48.5 या 3 पॉइंट समथिंग कर दिया था। तो न्यूमेरिकल कैलकुलेशंस के लिए बहुत अवेयर रहना है, अदरवाइज कंसेप्ट धरे के धरे रह जाते हैं, सब कुछ आने के बावजूद भी आंसर गलत आ रहा है तो कोई मतलब नहीं है। ठीक है, तो आई होप अगर ये कैटेगरी अब दोबारा से आती है तो हम डील कर सकते हैं। नेक्स्ट देखें, next question is this, simple basic question है ये भी, और क्विक रिस्पॉन्स करना है, समझना है, बेसिकली सिर्फ लैंग्वेज समझनी है। यहाँ पे लैंग्वेज को इंटरप्रेट कर लिया अगर तो सीधा सीधा आंसर है। 3 student A B and C are swimming race, ठीक है, A and B have same probability, ये भी अच्छी बात है, of winning and each is twice as likely to win C, ठीक है, मतलब उनकी जीतने की probability सी के जीतने से डबल है। Find probability that B और C win, assume that no two reach the winning point simultaneously, मतलब सिर्फ एक ही जीतेगा और एक जीतेगा ही जीतेगा, स्विमिंग हो रही तो कोई ना कोई तो वहां तक पहुंचेगा ही ना।
तो ए बी सी का जीतना आई थिंक म्यूचुअली एक्सक्लूसिव है, क्योंकि कोई एक ही जीतेगा और एग्जॉस्टिव भी है क्योंकि कोई तो जीतेगा ही जीतेगा। और इसमें आई थिंक याद आ रहा होगा probability गिवन है, तो ए और बी के जीतने की probability सेम है और वो डबल है सी के जीतने से, तो इसको टू पी मान लें, तो करस्पॉन्डिंगली सी के जीतने की probability क्या हो जाएगी, पी। और ये बताया था जब भी probability अगर गिवन है तो ये जरूर सोचना होता है कि कहीं ये म्यूचुअली एक्सक्लूसिव एग्जॉस्टिव तो नहीं है, और है, कोई एक ही जीतेगा क्लियरली दे रखा है, और एग्जॉस्टिव है कोई तो जीतेगा ही जीतेगा, ऐसा हो ही नहीं सकता कोई ना जीते। तो ऐसे केस में प्रोबेबिलिटीज का सम म्यूचुअली एक्सक्लूसिव और एग्जॉस्टिव होने पे वन आ जाता है। तो I think P is equal to one by five. क्या एग्री हो? Probability that B और सी विन, फिर समझ गए होगे क्या लगाना है, यूनियन, और एक ही जीतेगा तो इंटरसेक्शन तो जीरो आएगा, दोनों तो जीत नहीं सकते। तो two P plus two P four P, and what is P, four by five. Okay okay sorry, B और सी है, सॉरी सॉरी सॉरी, बी और सी है, तो this will be P, so this is three P, so answer is three by five. अब सही है, हमने ए और बी के लिए निकाल लिया था। तो आई होप ये क्वेश्चन भी समझ में आ गया होगा। तो ये यहाँ से एक लर्निंग फिर से बताना चाहेंगे कि अगर probability गिवन है, किसी फॉर्म में गिवन है, तो ये जरूर सोचो क्या ये म्यूचुअली एक्सक्लूसिव एग्जॉस्टिव होता है, तो प्रोबेबिलिटीज का सम वन आ जाएगा, और यही इसकी ट्रिक होती है बस। क्लियर है? और ये सिंपलेस्ट क्वेश्चन होते हैं probability के। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन इज दिस, और इसके लिए भी हमारे पास एक मिनट का टाइम है, थोड़ा सा डिफरेंट है बस, लेकिन खुद पे कॉन्फिडेंस रखते हुए अगर अटेम्प्ट करोगे तो। A box contains 7 ticket numbered from 1 to 7. 3 tickets are drawn from the box one by one at a time. और नहीं मेंशन्ड है तो विदाउट रिप्लेसमेंट है, नहीं मेंशन्ड है तो determine the probability that they are alternatively either odd, even, odd, even, odd, even. Try करो कितने इवन टिकट हैं कितने ऑड हैं।
हम्म सो टाइम इज अप। तो क्या सिचुएशन समझ पा रहे हो? वन से लेके सेवन तक के नंबर हैं, तो ये ऑड हो गए और आई थिंक ये इवन हो गए। बोलो, तीन टिकट्स निकाल रहे हैं, क्या तरीका है? ऑड इवन ऑड, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं। और क्या बताया हमने, अगर मेंशन ना हो तो विदाउट रिप्लेसमेंट टिकट निकाले जाएँगे, कुछ भी बॉल निकाल रहे हो या कुछ भी निकाल रहे हो तो करते हैं। अच्छा, तीन टिकट निकाल रहे हैं वन बाई वन, तो पहले हम प्रेफर करते हैं सैंपल स्पेस लिखना। तो सात टिकट हैं, पहली टिकट के लिए सेवन चॉइस, दूसरी टिकट के लिए सिक्स, तीसरी के लिए फाइव। क्लियर है? पहली ऑड आनी है, ऑड के लिए कितने हैं? फोर। फिर दूसरी इवन आनी है, कितने चॉइस? थ्री। फिर तीसरी ऑड आनी है, फिर थ्री, थ्री तो ऑड बचे, प्लस फिर से वही है, नीचे तो सेम ही रहेगा। अब क्या है? इवन ऑड इवन, तो इवन के लिए कितनी चॉइस है? थ्री, ऑड के लिए फोर, इवन के लिए फिर टू। जरा आंसर निकालो फाइनली फटाफट।
Two by seven.
हम्म, टू बाई सेवन।
Two by seven.
तो समझ रहे हो ना, मतलब कुछ नई चीज देख के घबराना नहीं, अपने ऊपर कॉन्फिडेंस रखो, पढ़ा है तुमने तो कर सकते हैं। तो कई बार एग्जाम में ये होता है कि कोई नया सब्जेक्ट आ गया, नया एक्सपीरियंस एक्सपेरिमेंट हो गया तो नहीं कर पाते हैं। तो आई होप अगर ऐसा कुछ आता है तो कर लोगे अब आगे। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे देखते हैं। दिस इज नेक्स्ट क्वेश्चन, और बहुत आराम से पढ़ना है इसको। चलो उसके लिए दो मिनट देते हैं। Boxes, इस सब का एक सेपरेट वीडियो भी बनाया हुआ है हमने, जिसको देखना है वो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। उसमें पूरा डिटेल में डिस्कस करा गया है, different ball, different boxes, similar ball, different boxes. At least experiment को समझो।
हाँ भाई, कुछ आया समझ में इसमें? एटलीस्ट एक्सपेरिमेंट तो समझ में आ गया होगा क्या करना है। दो बॉक्स खाली रखने मींस बाकी तीन बॉक्सेस में पाँच मार्बल्स आनी चाहिए। सो टाइम इज अप। किसी का आया आंसर? फाइव मार्बल्स हैं और फाइव Boxes हैं, तो सबसे आसान काम तो कर ही लें हम लोग, सैंपल स्पेस तो लिख ही लें। हर एक मार्बल के लिए फाइव चॉइस है, ठीक है। फाइव Boxes हैं, बी वन ऑब्वियसली सारे डिफरेंट हैं, बी टू। अब फेवरेबल केस पे आ रहे हैं, B three, B four, B five. क्या बोला गया है? क्या बोला गया है? दो Boxes एम्प्टी रहने। तो अगर कोई चीज एम्प्टी रहनी तो उसके लिए तो कुछ करना नहीं होता है, बस सिंपली क्या करें हम, वो बॉक्स सेलेक्ट कर लें जो एम्प्टी रहेंगे, ठीक। उसमें तो कुछ करना नहीं, एम्प्टी है तो एम्प्टी है। बाकी तीन Boxes कोई भी ले लो यार, बाकी तीन Boxes में हमें सपोज कंसेक्यूटिव ही ले लेते हैं। मान लो ये एक केस होगा जिसमें हमें पाँच मार्बल्स पुट करनी है और कोई भी खाली ना रहे, मतलब क्योंकि अगर इनमें से कुछ खाली रह गया तो फिर दो बॉक्स रिमेन्स एम्प्टी वाला क्लॉज खत्म हो जाएगा। तो इसमें पाँच मार्बल हैं, एक तो इंक्लूजन एक्सक्लूजन वाला प्रिंसिपल लगा सकते हो, या फिर ज्यादा मार्बल नहीं है तो केसेस बना लो, टू वन वन, नहीं नहीं टू टू वन, सॉरी पाँच है ना, तो टू टू वन और पाँच हो गई, और थ्री वन वन, पाँच के देख लो और कोई केस नहीं बनेंगे। हाँ ठीक है, ये आपस में अरेंज होगा, two one one, one two two, ठीक। ये भी आपस में थ्री, थ्री फैक्ट, थ्री तरीके से अरेंज होगा। क्या होगा ये, हम्म,
One
one three one and
one
One one.
क्लियर है बात? तो हम क्या करें, पाँच मार्बल हैं, फाइव मार्बल्स हैं, टू टू वन के तीन ग्रुप बना लें। क्या टू टू वन के तीन ग्रुप बना लें, बताओ भाई, और सब डिफरेंट हैं। और ये जो टोटल आएगा टू टू वन के तीन group, five factorial, two factorial, two factorial, one factorial, क्यों? और यहाँ पे क्या बनाया हमने, five factorial, three factorial, one factorial, one factorial. क्या टू टू वन के तीन ग्रुप बन गए, टू टू वन और थ्री वन वन। हाँ भाई चेक करो, टू टू वन और थ्री वन वन के तीन ग्रुप बन गए। अच्छा यहाँ पे देख रहे हो दो ग्रुप में सेम ऑब्जेक्ट है, दो ग्रुप में सेम नंबर ऑफ ऑब्जेक्ट्स आ रहे हैं, तो क्या करें, टू फैक्टोरियल से डिवाइड करोगे यहाँ पे भी, और ये आपस में कैसे अरेंज हो जाएगा पूरा, टू टू वन के तीन ग्रुप हैं, ये बॉक्स तीन बॉक्सेस में डालने हैं तो थ्री फैक्टोरियल से डालोगे, तीन ग्रुप बनाए, तीन बॉक्सेस को डिस्ट्रीब्यूट करने हैं, तो कितने वे से करेंगे, थ्री फैक्टोरियल से। तो this will be our favourable cases, ये हमारे क्या हो जाएँगे, फेवरेबल केसेस। इसके अलावा हम ये भी लगा सकते थे तीन बॉक्सेस में five marbles, five different objects डालने हैं और नो वंस रिमेन्स एम्प्टी, तो ऑन टू फंक्शन वाला कंसेप्ट लगा सकते हो, इंक्लूजन एक्सक्लूजन। क्या था वो कंसेप्ट, पाँच मार्बल हैं, तीन बॉक्सेस हैं, इंक्लूजन एक्सक्लूजन, हर एक मार्बल के पास पाँच चॉइस। फिर हमने क्या करा, इसमें से वो केस घटा दो जब दो बॉक्स सेलेक्ट कर लो, कितने बॉक्स सेलेक्ट कर लो, दो, थ्री सी टू से, और सारे मार्बल उन्हीं दोनों बॉक्स में डालो, टू की power five, exclusion then inclusion, एक बॉक्स सेलेक्ट कर लो और सारे मार्बल उसी बॉक्स में डालो। सो आई थिंक ये थोड़ा आसान पड़ेगा, इंक्लूजन एक्सक्लूजन प्रिंसिपल, ठीक है। ऑन टू फंक्शन पे भी तीन, तीन बार क्वेश्चन आ चुका है NIMCET पे, तो वहाँ पे भी तुम ये फॉर्मूला लगा सकते हो इंक्लूजन एक्सक्लूजन का, principle of inclusion exclusion. Clear है? तो आई होप ये टाइप भी समझ में आ गया। नेक्स्ट टाइप पे बढ़े। हाँ भाई क्लियर है, इसको एक बार करके देख लेना। नेक्स्ट टाइप देखते हैं। दिस इज द क्वेश्चन, एक मिनट का टाइम है, सिंपल है, बेसिक है, बस लैंग्वेज थोड़ा सा ट्विस्ट कर दी है।
लैंग्वेज समझनी है बस। South African cricket captain lost the toss of a coin 13 times out of 14। इस बात की probability बतानी है एक्चुअली में। इट मीन्स टॉस कितने बार हो रहा है? 14 टाइम्स हो रहा है। तो पहले सैंपल स्पेस तो सबसे आसान होता है, निकाल लो। 14 टाइम्स टॉस होता है तो सैंपल स्पेस क्या आएगा? 2 की पावर 14, और उसमें से 13 टाइम्स वो हारे, तो हारेगा या जीतेगा, दो ही तो चीजें होती हैं, या तो हारेगा या फिर जीतेगा। तो क्या सैंपल स्पेस निकाल सकते हो? और वैसे ऑप्शन भी बता रहे हैं, क्यों भाई, क्या ऑप्शन बता रहे हैं? 2 की पावर 14 सैंपल स्पेस हुआ, 13 लूज करना है और एक विन करना है, उससे फर्क नहीं पड़ता कि हेड आने से जीतते हैं कि टेल आने से जीतते हैं, वो बात अलग है, ठीक है। <clears throat> अब यहां पे एक बात समझनी होगी हमें, इस बात का के केसेस बताने हैं। अच्छा, लूज करना और विन करना is an identical case, lose करना और विन करना आइडेंटिकल केसेस होते हैं। टोटल ध्यान सुनो, इस बात में प्रॉब्लम होती है स्टूडेंट को। टोटल 14 चीजें हैं, 14 फैक्टोरियल से अरेंज कर लिया, जिसमें से 13 लूज करना आइडेंटिकल चीज है, तो टोटल ऐसे केसेस 14 आएंगे। क्या आएंगे? 14। टोटल ऐसे केसेस कितने आएंगे? 14। तो 14 बाई 24 मीन्स 7 बाई 2 की पावर 13। तुम चाहो तो बना के देख भी सकते हो, लूज 13 टाइम्स लूज बनाओ, ठीक है। 14 प्लेसेस बचेंगे, वहां पे विन कर सकते हो। तो आई होप कुछ टाइप समझ में आया होगा। तो थोड़ा सा भी लैंग्वेज ट्विस्ट होती है तो probability में प्रॉब्लम होती है स्टूडेंट को, लेकिन मोस्ट ऑफ द टाइप अगर देख लेते हो तो फिर एग्जाम में कुछ उसके बियॉन्ड आएगा नहीं, ठीक है। तो अब नेक्स्ट रिविजन क्लास में हम लोग कुछ और अच्छे एग्जाम्पल्स देखेंगे probability से रिलेटेड।